दोस्तों, इस वीडियो में हम Federal Bank Scapia credit card के सारे फीचर्स को डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में हम ये डिस्कशन करेंगे कि आज की डेट में ये जो Federal Bank का scapia credit card है, जो आज की डेट में बहुत ज़्यादा डिमांड में है, मार्केट में हर बंदे को ये credit card चाहिए। तो इस वीडियो में हम इसके सारे फीचर्स को डिस्कस करेंगे। और वीडियो के स्टार्टिंग में मैं आपको बता दूँ कि ये credit card तभी आपके काम का है अगर आप बहुत ज़्यादा ट्रैवलिंग करते हैं, और ट्रैवलिंग भी अगर आप बहुत ज़्यादा एयरप्लेन का यूज़ करते हैं, यानी जहाज़ से आप इधर उधर बहुत ज़्यादा अगर आप डोमेस्टिक ट्रैवल करते हो या फिर अगर आप इंटरनेशनल भी ट्रैवल करते हो, तो उस केस में ही ये credit card आपके बहुत काम का है। और अगर आपको लगता है कि आपका फ्लाइट से कोई लेना नहीं देना नहीं, ना कभी आपको जहाज में जाना, कोई आपका लेना देना ही नहीं है एरोप्लेन से, तो इस केस में मैं आपको स्टार्टिंग में ही बता दूं, फिर आपके ये credit card कोई भी काम का नहीं है। लेकिन मैं आपसे फिर भी रिक्वेस्ट करूंगा कि आप वीडियो को पूरा देखो, अपनी नॉलेज के लिए देख लो, ताकि कल को हो सकता है, देखो credit card हर किसी को चाहिए, हर एक credit card अलग अलग फीचर देता है, तो अगर आपका ट्रैवलिंग से कोई लेना देना नहीं है ना, फिर भी अपनी नॉलेज के लिए आप इस वीडियो को देख लो, लेकिन ये credit card आपके फिर कोई काम का नहीं है। लेकिन आप एरोप्लेन से बहुत फ्रीक्वेंट ट्रैवल करते हो तो ये credit card बहुत अच्छा है। अब इस credit card के टोटल चार फीचर्स हैं। पहले दो फीचर्स हम डिस्कस करेंगे जो इसके मतलब अच्छे फीचर्स हैं, लेकिन जो अगले लास्ट के दो फीचर्स हैं वो इसके सबसे शानदार फीचर हैं, तो वो दोनों फीचर लास्ट में डिस्कस करेंगे। पहले एक बार हम इसके बेसिक फीचर्स को देख लेते हैं। अच्छा जी, उससे पहले भी ये जो Federal Bank का scapia credit card है ना, ये lifetime free credit card है ना, यानी कि ना तो इसकी आपको कोई ज्वाइनिंग फीस देनी है, ना ही इसकी आपको कोई एनुअल फीस देनी है। ठीक है जी, आपको सबसे पहले क्या करना है, इस credit card के लिए अप्लाई करना है। और अप्लाई करने का देखो, पहले तो आप इसके फीचर्स देख लो। ठीक है, अगर आपको लगता है कि आपके काम का है तो इसका जो अप्लाई करने का लिंक वो है मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। इसके साथ साथ scapia credit card को मैं कंपेयर करूंगा Axis Bank के Vistara credit card से। आप एक बार दोनों का कंपेरिजन भी देखना और दोनों में कुछ कुछ फर्क है, तो फिर आप देखना कि आपकी नीड के लिए कौन सा वाला credit card अच्छा है, मतलब आपको किस चीज़ की ज़्यादा जरूरत पड़ती है। ठीक है, बाकी एक्सिस विस्तारा का जो लिंक है वो भी नीचे दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, और scapia का लिंक है वो भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब अप्लाई करने के बाद सबसे पहले आपको ये जो scapia ऐप है ये प्ले स्टोर से जाके आप डाउनलोड कर लेना। अब scapia ऐप से, यानी मैं आपको पहले इसके दोनों बेसिक फीचर्स बता रहा हूँ। ठीक है, पहला फीचर तो ये है कि अगर मान लो आप कहीं पर भी इस credit card से खर्चा करते हो, चाहे आप ऑनलाइन खर्चा करो चाहे आप ऑफलाइन खर्चा करो, कहीं पर भी खर्चा करो, सौ रुपए का खर्चा करने पर आपको दो परसेंट का कैशबैक मिलेगा। अब ये मैंने आपको सिंपल और साधारण भाषा में समझा दिया। अगर आप वेबसाइट पे जाके पढ़ोगे तो वो बोलेंगे कि सौ रुपए का खर्चा करने पर आपको दस scapia पॉइंट्स मिलेंगे, और वही बात है कि पांच scapia पॉइंट्स की फिर जो वैल्यू है वो एक रुपए के बराबर है, यानी वही चीज हो गई कि सौ रुपए का खर्चा करने पर आपको, कहने का मतलब दस scapia पॉइंट्स मिलेंगे, यानी सौ रुपए का खर्चा करने पर आपको दो रुपए मिलेगा, यानी सौ रुपए का खर्चा करने पर आपको दो परसेंट का कैशबैक मिलेगा। ठीक है जी, इसके अलावा ये बोलता है कि अगर आप scapia ऐप पर जाकर अगर आप मान लीजिए कोई भी ट्रैवल से रिलेटेड टिकट की बुकिंग करते हैं तो उस केस में आपको सौ रुपए का खर्चा करने पर बीस scapia रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलेंगे। ठीक है जी, अब वही बात है कि पांच scapia पॉइंट्स की वैल्यू एक रुपए के बराबर है, तो सौ रुपए का खर्चा करने पर इस केस में आपको चार रुपए का कैशबैक मिलेगा। यानी ट्रैवलिंग का अगर आप कोई भी खर्चा करते हो scapia ऐप से जाके अगर आप फ्लाइट की बुकिंग करते हो तो उस केस में फिर आपको चार परसेंट का कैशबैक मिलेगा। अब काफ़ी लोगों का सवाल ये भी आएगा कि भाई scapia ऐप डाउनलोड करनी है, Scapia ऐप डाउनलोड करने के बाद वहाँ से मुझे फ़्लाइट की टिकट बुक करनी है और जो भी फ़्लाइट की टिकट बुक होएगी उस पर मेरे को चार परसेंट का कैशबैक मिलेगा। एग्रीड। लेकिन अब काफ़ी लोग कहेंगे कि ये जो scapia ऐप है, मान के चलो काफ़ी लोगों का सवाल आएगा कि हो सकता है कि दिल्ली से मुंबई की फ़्लाइट बुक करनी है, हो सकता है कि पेटीएम पे उस फ्लाइट की जो कॉस्ट है वो चार हज़ार रुपये पड़ रही हो, और हो सकता है कि scapia पहले ही उसे पैंतालीस सौ रुपये का दिखाए, उस पर चार परसेंट का कैशबैक देके हमें खुश कर दे। बिल्कुल पॉसिबिलिटी है। लेकिन आज की डेट में तो जो scapia की फ़्लाइट की बुकिंग है ना, वो औरों से, चाहे आप इसे एमएमटी से कंपेयर कर लो या फिर किसी से भी कंपेयर कर लो, आज की डेट में तो ये जो scapia की बुकिंग है और प्लेटफॉर्म से सस्ती ही हो रही है। हो सकता है कि भविष्य में scapia ऐसे कारनामे कर दे, ये एक पॉसिबिलिटी है। देखो इस पर मैं कुछ कमेंट नहीं कर सकता, ना ये मेरे हाथ में। आज की डेट में जब मैंने चेक किया तो scapia पे ऐसा कुछ नहीं है, पेटीएम वेटीएम के या तो बराबर हो रही है या उससे कम ही हो रही है, ठीक है, उनसे ज़्यादा नहीं हो रही। लेकिन भविष्य में हो सकता है कि ये गेम scapia खेल ले कि भाई और प्लेटफॉर्म से ज़्यादा की ही टिकट कर दे और उस पर चार परसेंट का कैशबैक दे के आपको खुश कर दे। लेकिन फिर भी कोई बात नहीं, इन दो फीचर्स को तो मैं अच्छा कह रहा हूँ, लेकिन इतने भी मतलब देखो ये दोनों फीचर्स अच्छे हैं, लेकिन अगले जो दो फीचर है ना, वो भले ही आप ये फीचर पे कल को फ्लाइट की टिकट महंगी भी हो जाए ना, अगले जो दो फीचर है वही सबसे शानदार फीचर है और वही इस credit card के गेम चेंजिंग फीचर्स हैं, ठीक है। तो अब ये दो फीचर्स हमने देख लिए कि कहीं पे भी ऑनलाइन या ऑफलाइन खर्चा करेंगे इस credit card से तो दो परसेंट का कैशबैक, फ्लाइट व्लाइट की बुकिंग या ट्रैवल की बुकिंग करेंगे तो चार परसेंट का हमें कैशबैक मिलेगा। अच्छी बात यह है कि इसकी कोई भी अपर लिमिट नहीं है, भले आप एक लाख रुपए का खर्चा करो, भले आप दस हज़ार रुपये का खर्चा करो या भले आप एक करोड़ का खर्चा करो, कोई भी अपर लिमिट नहीं है। ऐसा कुछ नहीं है कि भाई आपको ज़्यादा से ज़्यादा जो है जी हज़ार रुपये का ही कैशबैक महीने में मिलेगा, ज़्यादा से ज़्यादा कुछ क्रेडिट कार्ड्स बोलते हैं ना भाई ज़्यादा से ज़्यादा हज़ार का कैशबैक मिलेगा, ज़्यादा से ज़्यादा महीने में दो हज़ार का कैशबैक मिलेगा, ऐसा कुछ नहीं है, कोई अपर लिमिट ही नहीं है, ठीक है। अब अगले दो फीचर्स को देखिए, उससे पहले एक चीज़ और बता दूं, इसकी एक टर्म एंड कंडीशन है कि आपको कोई भी रिवॉर्ड पॉइंट नहीं मिलेगा अगर आप इंडिविजुअली, यानी मेरे पास ये credit card है उससे मैं पैसा किसी दूसरे दोस्त के अकाउंट में भेजता हूँ तो इस केस में मुझे कोई कैशबैक नहीं मिलेगा, या अगर मैं रेंट पेमेंट करता हूँ इस credit card से कोई कैशबैक नहीं मिलेगा, कैश विड्रॉल करता हूँ एटीएम से जाके कोई कैशबैक नहीं मिलेगा, किसी भी प्रोडक्ट को खरीदने के बाद उसकी ईएमआई बना देता हूँ कोई कैशबैक नहीं मिलेगा, कोई मैं फॉरेन ट्रांजेक्शन करता हूँ, जैसे यहाँ बैठ के मान लो मैंने कोई सॉफ्टवेयर खरीदा जो मान लो यूएस का था एक फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, उसकी पेमेंट मुझे डॉलर में करनी थी, ठीक है, तो मैंने इस credit card का यूज़ करके फॉरेन ट्रांजेक्शन कर दी तो कोई भी कैशबैक नहीं मिलेगा। एजुकेशन या स्कूल से रिलेटेड कुछ करता हूँ, गिफ्ट कार्ड, ये सारी की सारी लिस्ट है, credit card की रीपेमेंट, क्रिप्टो से रिलेटेड कुछ भी खर्चा करता हूँ तो इनके ऊपर कोई भी हमें कैशबैक नहीं मिलेगा, ठीक है। अब आते हैं अपने मेन फीचर पे, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट फीचर ये है कि आपको अनलिमिटेड लॉन्च का एक्सेस मिलता है, अनलिमिटेड। देखो हमने बहुत सारे क्रेडिट कार्ड्स देखे हैं जहां हमने ये देखा है कि मान लो कोई अच्छे से अच्छा credit card भी ले लो, ज़्यादा से ज़्यादा क्या कहेगा, साल भर में आपको आठ बार डोमेस्टिक एयरपोर्ट लॉन्च का एक्सेस मिल जाएगा। हर क्वार्टर में, कहने का मतलब हर तीन महीने में दो बार आप डोमेस्टिक लॉन्च के एक्सेस को यूज़ कर सकते हो। कोई credit card कहता है जी साल भर में चार बार आपको डोमेस्टिक लॉन्च का एक्सेस मिल जाएगा, लेकिन ये credit card बोलता है कि आपको अनलिमिटेड अनलिमिटेड डोमेस्टिक लॉन्च के एक्सेस मिलेंगे। आप देखो अब आप एग्जाम्पल लो, मान लो आपको आज आज के दिन ही दिल्ली से आपकी बेंगलोर की फ़्लाइट है, ठीक है जी। हो सकता है कि बेंगलोर में आपको दो तीन घंटे का काम हो और उसके बाद आपको बेंगलोर से कोलकाता जाना है, ठीक है जी। तो आप आज के दिन ही दिल्ली में भी एयरपोर्ट लॉन्च का एक्सेस यूज़ कर सकते हो, बेंगलोर का भी कर सकते हो और कोलकाता का भी कर सकते हो। एक डोमेस्टिक लॉन्च के, एक जो मतलब भारत के अंदर अगर हम लॉन्चेस को देखें तो अमूमन कॉस्ट जो है पंद्रह सौ रुपये से लेके पच्चीस सौ रुपये तक चली जाती है, ठीक है जी। उसके अंदर आप जाते हो, अनलिमिटेड खाना खा सकते हो, रेस्ट कर सकते हो, लैपटॉप यूज़ करो आराम से। मतलब कई बार होता है ना कि हमारी फ़्लाइट एक घंटे बाद है, चलो आधा घंटा लॉन्च में बैठ जाते हैं, खाना वाना खा लेते हैं, फाइव स्टार होटल जैसा खाना सब कुछ मिलता है आपको। तो उसकी जो कॉस्ट पंद्रह सौ से पच्चीस सौ रुपये बैठती है। तो इस पर सिर्फ आपको दो रुपये का चार्ज लगेगा। उसके बाद आप अनलिमिटेड बार, आज मान लो आपने ये तीन यूज़ किए, कल फिर आपको फ्लाइट से ट्रैवल करना है, कितनी बार मर्जी दिन में ट्रैवल करो, भले पूरा दिन फ्लाइटों में उड़ते रहो इधर से उधर, आप unlimited number of times airport lounge का एक्सेस यूज़ कर सकते हो। सिर्फ और सिर्फ इसकी कंडीशन ये है कि महीने में आपको हर महीने पाँच हज़ार रुपये का, पाँच हज़ार रुपये का खर्चा करना ही करना है। अब देखो इसकी भी बहुत कन्फ्यूज़न है, लेकिन ऐसा है कि मान लो जनवरी में मान लो मेरे पास ये credit card आया, ठीक है जी, मैंने जनवरी में पाँच हज़ार रुपये का खर्चा कर लिया, तो जनवरी खत्म हो गई, मेरी बिलिंग साइकिल खत्म हो गई, मान लो मेरी बिलिंग साइकिल एक से एक की चल रही है, ठीक है जी, जनवरी खत्म हो गया, पाँच दिन बाद यानी पाँच फरवरी तक नहीं, छः फरवरी से मेरे को जो है एयरपोर्ट लॉन्च का एक्सेस मैं अनलिमिटेड यूज़ कर सकता हूँ पूरी फरवरी के लिए, ठीक है जी। फिर ऐसे ही मान लो अब यहाँ से देखो ये पाँच दिन का सिर्फ गैप हुआ पहली बारी के लिए, ठीक है। अब उसके बाद फरवरी में भी मान लो आपने पाँच हज़ार रुपये का खर्चा कर लिया, तो एक मार्च से लेकर के जनवरी फरवरी मार्च, हाँ इकतीस मार्च तक, इकतीस का महीना है, इकतीस मार्च तक फिर मैं अनलिमिटेड एयरपोर्ट लॉन्च का एक्सेस यूज़ कर सकता हूँ। लेकिन मान लो कि पाँच हज़ार रुपये का खर्चा मैंने मार्च में नहीं किया, ठीक है जी, तो अप्रैल के लिए मेरा जो ये लॉन्च का एक्सेस है अनलिमिटेड वाला ये बंद हो जाएगा। लेकिन अप्रैल में मान लो मैंने पाँच हज़ार रुपये का खर्चा कर लिया, तो मई में एक से पाँच मई तक नहीं मिलेगा, छः मई से दोबारा शुरू हो जाएगा। यानी जिस महीने आपने छोड़ दिया, मान लो मैंने अब मई में छोड़ दिया था, सॉरी अप्रैल में नहीं किया था खर्चा, है ना, तो अप्रैल में खर्चा नहीं, अब नहीं मैंने कौन से महीने, हाँ मार्च में खर्चा, मान लो मैंने मार्च में खर्चा नहीं किया, ठीक है, मार्च में खर्चा पाँच हज़ार रुपये का नहीं किया, तो और अप्रैल में कर दिया, तो अप्रैल में पाँच हज़ार का खर्चा किया, तो मई के महीने में छः मई से मेरे को फिर दोबारा से अनलिमिटेड का खर्चा जो है अनलिमिटेड लॉन्च एक्सेस मिलना शुरू हो जाएगा। मान लो मैंने मई में दोबारा पाँच हज़ार रुपये खर्चा कर दिया, तो इस बार फिर मेरे को एक अप्रैल से ही शुरू हो जाएगा अनलिमिटेड लॉन्च का एक्सेस मिलना। समझ गए आप बात को? तो ऐसा नहीं है कि हर महीने ही पाँच हज़ार रुपये खर्च करने ज़रूरी है, आपने बीच में एक आधा महीना स्किप भी कर दिया तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस फिर जिस महीने आप पाँच हज़ार का खर्चा करोगे उससे अगले महीने पहले पाँच दिन तक नहीं मिलेगा, फिर छः तारीख से लेकर के पूरे महीने का आपको फिर अनलिमिटेड लॉन्च का एक्सेस मिलना शुरू हो जाएगा। तो ये सबसे शानदार फीचर है, क्योंकि देखो अब तभी मैंने आपको बोला अगर आप फ्रीक्वेंट ट्रैवलर हो, सॉरी, अगर आप फ्रीक्वेंट ट्रैवलर हो एरोप्लेन के तो, तो आपके लिए फीचर बहुत अच्छा है। लेकिन अगर आपको लगता है कि भाई साल में कभी एक बार जाना है, फिर मतलब इतना खास नहीं है, लेने में ले सकते हो क्योंकि अनलिमिटेड जो है, सॉरी अनलिमिटेड कह रहा हूँ, क्योंकि lifetime free credit card है, कुछ खर्चा वर्चा तो लगना नहीं है, लेने में ले सकते हो। लेकिन देखो वो फिर फीचर नहीं है ना, आप क्या करोगे इतने सारे कार्ड्स का गट्ठा गट्ठा करके अपने घर पे, तो वो चीज़ है। आप अपनी नीड के हिसाब से देखो, महीने में भी अगर एक बार ट्रैवल करना है तब भी अच्छा है, क्योंकि कोई फीस वीस तो आपको पे करनी नहीं है, लाइफ टाइम फ्री है, ठीक है, बाकी आपकी चॉइस है। अच्छा, इसके अलावा एक चीज़ और है, ये credit card की कुछ टर्म एंड कंडीशन है। ये बोलता है कि अगर देखो ये Federal Bank का एक कोलैबोरेशन है scapia टेक्नोलॉजी कंपनी के साथ, ठीक है, ये scapia टेक्नोलॉजी प्राइवेट लिमिटेड अलग कंपनी है और ये Federal Bank एक अलग कंपनी है, इन्होंने आपस में कोलैबोरेट किया। तो ये जो credit card है इसकी कुछ टर्म्स एंड कंडीशन ये है कि अगर आप ऑलरेडी एग्जिस्टिंग कस्टमर हो Federal Bank के या Federal Bank का कोई भी पहले से ही कोई credit card यूज़ कर रहे हो तो आप scapia credit card लेने के लिए एलिजिबल नहीं हो। अगर आपको, अगर आप इस केस में आते हो कि Federal Bank का ही ऑलरेडी आपके पास credit card है लेकिन फिर भी scapia credit card चाहिए, तो इस केस में बेस्ट सॉल्यूशन ये है कि फेडरल कस्टमर केयर से बात करके पहले वाला credit card आप क्लोज करवा दीजिए, तो ये एक बेस्ट सॉल्यूशन है अगर आप ये चाहते हो। या फिर इससे भी बेस्ट ये है कि अगर आपके पास Federal Bank का ऑलरेडी कोई credit card है तो फेडरल कस्टमर केयर से रिक्वेस्ट करो कि उस credit card की जगह, मतलब उस credit card को आप scapia credit card में कन्वर्ट कर दीजिए, तो ये एक बेस्ट सॉल्यूशन है, ठीक है। बाकी मिनिमम एज की भी इसके अंदर रिस्ट्रिक्शन है कि मिनिमम एज 21 साल या 18 साल नहीं है, मिनिमम एज आपकी 23 ईयर्स होनी चाहिए और मैक्सिमम एज 60 ईयर्स होनी चाहिए अगर आप ये credit card लेना चाहते हैं। अच्छा, अब काफ़ी लोग कहेंगे कि भाई बोल तो दिया कि डोमेस्टिक लॉन्च अनलिमिटेड मिल रहे हैं, आप कितनी बार मर्जी ट्रैवल करो, तो काफ़ी लोग सोचते होंगे कि भाई भारत में हो सकता है 5 या 6 ही एयरपोर्ट के ऊपर इनका एक्सेस होगा। जैसे Axis Bank है, Axis Bank भी बोलता है ना कि, अ, डोमेस्टिक लॉन्च मिलेंगे, लेकिन Axis Bank के सबसे कम डोमेस्टिक, अ, मतलब एक्सेसेस हैं, मतलब पूरे भारत में देखूँ अगर कोई भी उसका credit card उठा के तो सिर्फ 8-10 एयरपोर्ट पे ही Axis Bank का वो चलता है, लेकिन इसका 54 एयरपोर्ट्स है। ये पूरी की पूरी लिस्ट है, ये आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ठीक है, ये लिस्ट है, उसके बाद आगे ये लिस्ट कंटिन्यू है, तो ये दोनों पीपीटीज का आप स्क्रीनशॉट ले लो। ये टोटल 54 एयरपोर्ट्स पे, 54 एयरपोर्ट्स नहीं है, कहने का मतलब जैसे दिल्ली के अंदर यहाँ पे 1 2 3 4, हाँ 4 लॉन्चेस दिल्ली के अंदर है, जैसे अलग-अलग टर्मिनल्स पे, टर्मिनल 3, टर्मिनल 2, टर्मिनल 1, ऐसे ऐसे करके। तो मतलब कहने का मतलब पूरे भारत में 54 लॉन्चेस हैं और ये मेरे को लगता है कोई भी दूसरा credit card नहीं है जो इतने सारे लॉन्चेस के साथ टाई अप करके बैठा होगा। तो बहुत सारे लॉन्चेस हैं और इसका मेन फीचर ही यही है। अच्छा, इसका एक और जो सबसे शानदार फीचर है वो ये है कि ज़ीरो फोर एक्स मार्कअप फीस लगती है। अब ये मार्कअप फीस क्या है, जैसे एक बहुत अच्छा एग्जांपल देता हूँ। अभी हाल फिलहाल मैंने जैसे वीडियो एडिटिंग करते हैं ना हम लोग, तो उसके लिए ना एनवेटो करके एक वो है सॉफ्टवेयर है, ठीक है, ये ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट दो सौ तैंतीस डॉलर का है, ये भारत का नहीं है, यूएसए का है। तो इसे मुझे परचेज करना था, इसकी साल भर की जो सब्सक्रिप्शन है, यानी एक साल की सब्सक्रिप्शन मेरे को दो सौ तैंतीस डॉलर की पड़ी। अब क्योंकि अगर मान के चलो मैं, पहली चीज़ तो मैंने तो खैर अपने सेविंग्स अकाउंट से पैसे भरे, ठीक है, मैंने credit card का यूज़ नहीं किया, लेकिन अगर मैं किसी ऐसी चलते फिरते credit card से जो ये ज़ीरो फोरेक्स मार्कअप फीस नहीं लगाता, अगर मैं उससे पेमेंट करता ना तो ये 233 डॉलर का तीन परसेंट से लेकर के चार परसेंट भी, तीन परसेंट से चार परसेंट लगभग लगभग ये फोरेक्स मार्कअप फीस लगाता। फोरेक्स मार्कअप फीस, इस फोरेक्स मार्कअप फीस का मतलब ये है कि देखो मैं तो भारत में रह रहा हूँ, मैं तो अपने बैंक को मान के चलो मेरा बैंक सपोज करो एक्स वाई जेड कोई भी बैंक है, ठीक है, मेरे पास तो इंडियन रुपीज़ है ना, ठीक है जी, मैं अपने बैंक को तो इंडियन रुपीज़ ही दे रहा हूँ, लेकिन मेरा बैंक सामने एनवेटो को, एनवेटो को क्या चाहिए, डॉलर चाहिए, मेरा बैंक अपनी जेब से डॉलर एनवेटो को दे रहा है, तो इंडियन रुपीस को डॉलर में कन्वर्ट करने का जो चार्ज होता है ना वो फोरेक्स मार्कअप फीस होती है। तो ये चार्ज कितना होता है, लगभग तीन परसेंट ले लेता है कोई बैंक, कोई बैंक एक परसेंट भी ले लेता है, कोई दो परसेंट भी लेता है, कोई चार परसेंट भी ले लेता है। लेकिन अच्छी बात यह है कि ये वाला जो credit card है ये जीरो फोरेक्स मार्कअप फीस ले रहा है, ठीक है। एक तो इसका फ़ायदा ये हो जाता है कि भारत में बैठ के अगर आपको कोई भी फॉरेन कंट्री का कोई भी सॉफ्टवेयर वगैरह वगैरह कोई भी सामान, मान के चलो कोई लैपटॉप है जो इंडिया में अवेलेबल ही नहीं है, बाहर से ही आप मंगा सकते हो। जैसे कि कोई भी चीज़, फॉर एग्जांपल ये पेन, ये राइटिंग पैड, कोई कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो भारत में है ही नहीं, आपको बाहर से ही मंगानी है, जिसकी पेमेंट तो हम तो भारतीय रुपया ही देंगे बैंक को, लेकिन बैंक तो आगे उसकी करेंसी में ही उसको पेमेंट करेगा। तो भारतीय रुपये को सामने वाले देश की करेंसी में कन्वर्ट करने को हम फॉरेक्स वो मार्कअप फीस बोल देते हैं। अब एक तो ये फ़ायदा हो जाता है इसका। दूसरा फ़ायदा ये होता है कि मान लो मैं यहाँ से लेट सपोज यूएसए घूमने गया, क्योंकि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि भाई ये credit card सिर्फ और सिर्फ उनके लिए कामयाब है जो बहुत ज़्यादा ट्रैवलिंग करते हैं। तो भारत से मैं यूएसए गया, अब यूएसए में मेरे को इसी credit card से खर्चा करना है, ठीक है, तो मैं चक्कर ही नहीं डालूंगा कि मेरे को करेंसी कन्वर्ट करनी है, मेरा वो पैसा बच गया। अदरवाइज मान लो मेरे पास ये credit card ना होता तो मैं दो चक्कर काटता, या तो मैं अपने इंडियन रुपीज़ दे के यूएस डॉलर खरीदता तो वहाँ पर मेरे को कन्वर्जन चार्ज पे करना पड़ता। अब मेरे को ये कन्वर्जन कार्ड का चक्कर ही नहीं, करेंसी कन्वर्ट करने का चक्कर ही नहीं डालना पड़ेगा, मैं सीधा ये credit card लेके यूएस पहुंचूंगा, वहां जो मर्जी मैं खर्चा करूं यूएस में जाके, मेरे को करेंसी कन्वर्ट यानी फोरेक्स मार्कअप फीस जीरो ही पे करनी है। यानी जितना आज की डेट में डॉलर चल रहा है मान लो तिरासी रुपए के बराबर, तो जितने डॉलर मान लो मैंने हज़ार रुपये का खर्चा किया तो मैं यहाँ पे तिरासी हज़ार रुपये मेरे कार्ड से कट जाएंगे, तो कोई भी करेंसी कन्वर्ट का चार्ज मेरे को पे करना ही नहीं पड़ेगा, ठीक है जी। अच्छा, अब एक फीचर और इसका बहुत जल्दी ये लेके आएंगे कि ट्रैवल now पे लेटर का, तो वही चीज़ है कि आज आप ट्रैवल करते हो, टिकट बुक करते हो, तो इसकी ईएमआई ये लोग बना देंगे। ये अभी फीचर आया नहीं है तो धीरे धीरे आ जाएगा, ठीक है जी। अच्छा, तो ये सारे के सारे हो गए। अब इसे मैं कंपेयर करके बताता हूँ Axis Bank के Vistara Credit Card से, ठीक है। पहले Vistara Credit Card की जो फीस है वो पंद्रह सौ है, वहाँ पे हम फीस दे रहे थे ज़ीरो। अब scapia के अंदर मेरे को ज़्यादा बेनिफिट मिल रहा है एयरपोर्ट लॉन्च का, ठीक है जी। और ये बहुत कामयाब तब होएगा जब मैं बहुत ज़्यादा एयरप्लेन से ट्रैवल करूंगा, क्योंकि तभी तो मैं बार बार लॉन्च का एक्सेस यूज़ कर पाऊंगा। लेकिन मान के चलो आपको लगता है कि मेरे को तो साल भर में एक से दो से तीन चार बार ही पूरे साल में ट्रैवल करना पड़ सकता है। तो फिर आप Scapia Credit Card का क्या करोगे? क्योंकि देखो, चार बार आप ट्रैवल करोगे तो चार बार ही तो ना लॉन्च का एक्सेस आप यूज़ करोगे। लेकिन इसी की जगह अगर मैं आपको कहूँ कि एयरपोर्ट लॉन्च का एक्सेस तो मिल ही जाएगा लिमिटेड नंबर ऑफ टाइम्स, लेकिन साथ साथ आपको फ्री टिकट मिल जाएगी एक साइड की। तो ऐसे लोग जो लॉन्जेस का एक्सेस लेने में इंटरेस्टेड नहीं है, वो इंटरेस्टेड इस चीज़ में है कि हमें फ्री की टिकट मिल जाए इस credit card से, कि एक जगह जाने की फ्री की टिकट मिल जाए, तो उस केस में फिर Vistara Credit Card ज़्यादा बेटर है। क्योंकि इसके फीचर ये है कि स्टार्टिंग में जैसे ये credit card एक्टिवेट हो जाता है, आपको एक इकोनॉमी क्लास की टिकट फ्री में मिल जाती है। ठीक है जी, जैसे मान लो मेरे को दिल्ली से बैंगलोर जाना है, ठीक है, जैसे ये मैंने एग्जांपल लिया कि बैंगलोर से दिल्ली, इसका टोटल प्राइस सात हज़ार समथिंग है, लेकिन इसका बेस फेयर जो है वो पैंतीस सौ समथिंग है। तो ये बोलता है कि जो टिकट आपको मिलेगी उसका बेस प्राइस पूरा माफ हो जाएगा, बाकी जो टैक्सेस वैक्सेस है वो आपको पे करने पड़ेंगे। पहला फीचर तो इसका ये हो गया, ठीक है। उसके अलावा अब ये Vistara Credit Card है तो यहाँ पे आपको सिर्फ और सिर्फ विस्तारा की मेंबरशिप मिलेगी, ठीक है। जैसे विस्तारा की आपको बेस मेंबरशिप मिलेगी, कहने का मतलब अगर आप विस्तारा की ऐप पे जाके कोई भी टिकट बुक करते हो और सौ रुपये का, मतलब कहने का मतलब सौ रुपये का खर्चा करते हो तो आठ सीवी पॉइंट्स मिलेंगे। अब एक सीवी पॉइंट एक रुपये के बराबर है तो आठ रुपये का कैशबैक मिलेगा, यानी आठ परसेंट का कैशबैक मिलेगा। मान लो आपकी टिकट पाँच हज़ार की हुई तो पाँच हज़ार का आठ, ये हो गया आपका चार सौ रुपये, ठीक है। तो चार सौ रुपये का आपको कैशबैक मिल जाएगा। तो ये आपको सीवी बेस मेंबरशिप मिलेगी। विस्तारा की अलग अलग मेंबरशिप है, जैसे बेस मेंबरशिप, फिर सिल्वर मेंबरशिप, फिर गोल्ड मेंबरशिप, फिर प्लेटिनम मेंबरशिप, ठीक है। तो आपको स्टार्टिंग में ये बेस मेंबरशिप देंगे, ठीक है। एक सेकंड, ये बार बार पेन पता नहीं क्यों बंद हो रहा है। अच्छा जी, इसके अलावा ये बोलते हैं कि माइलस्टोन बेनिफिट्स भी मिलेंगे। कहने का मतलब अगर आपने एक पॉइंट पच्चीस लाख का खर्चा कर दिया साल भर में तो आपको जो है एक टिकट और फ्री मिल जाएगी इकोनॉमी क्लास की। अगर आपने ढाई लाख का खर्चा कर दिया तो अब आपको एक टिकट और मिल जाएगी, और छः लाख का खर्चा कर दिया तो कहने का मतलब तीन टिकटें मिल जाएगी। ए, अब तीन टिकटें तो ये हो गई, एक स्टार्टिंग में मिली थी कार्ड एक्टिवेशन के टाइम पे, तो टोटल आपको चार टिकटें फ्री मिल जाएंगी। तो वही चीज़ है कि अगर आप खर्चा करना चाहते हो, क्या बोलते हैं, आप चाहते हो कि फ्लाइट व्लाइट की टिकट मेरे को फ्री मिल जाए, तो Axis Bank का Vistara Credit Card ज़्यादा बेटर है। अगर आप चाहते हो कि कोई दिक्कत नहीं है, लाइफ टाइम फ्री ही credit card चाहिए और एयरपोर्ट लॉन्च के एक्सेस मिल जाए, जीरो फोर एक्स मार्क का फीस हो जाए, तो उस केस में फिर Scapia Credit Card ज़्यादा बेटर है। तो दोनों क्रेडिट कार्ड्स मैंने कंपेरिजन करके आपको समझा दिए, बाकी दोनों के लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आपको जो सा credit card अच्छा लगता है अपने लिए, उस credit card के लिए आप, आप अप्लाई कर सकते हो। तो बाकी अभी के लिए this is the end of the video. Thanks for listening and thank you.